Eddy current, एडी का मतलब होता है सर्कुलर मूवमेंट। जिस तरह से अगर आप गिलास को देख रहे हैं पानी के भरे हुए को और ऊपर से देख रहे हैं, और अगर इसे घोला जाए, कोई चीज़ घुलाई जाए, तो इस तरह से सर्कल सर्कल बन जाते हैं। तो इस तरह का फ्लो जो होगा उसे बोला जाएगा हमने एक एडी की तरह पानी देखा, गोल गोल घूमता हुआ पानी देखा। तो ये एडी किसी साइंटिस्ट का नाम नहीं है, एडी का मतलब होता है सर्कुलर मूवमेंट। और एडी करंट्स क्या हो जाएंगे? Eddy currents are eddy currents are loops of electric current induced in conductors by a changing magnetic field. Conductors के अंदर लूप्स में इलेक्ट्रिक करंट इंड्यूस हो जाना मैग्नेटिक फील्ड के चेंज की वजह से, मैग्नेटिक फील्ड के चेंज की वजह से उसे हम एडी करंट्स बोलते हैं। यहाँ पर एक लूप दी गई है और यहाँ पर एक सरफेस दिया गया है। ये कंडक्टिंग वायर की लूप है और ये कंडक्टिंग वायर का सरफेस है। जिस तरह से आप मान सकते हैं आयरन जो हम प्रेस करते हैं उसके नीचे का जो मेटल प्लेट होता है वो प्लेट यहाँ पे ली गई है, यानी कि ये बिल्कुल समतल है इस तरह से। यहाँ पे लूप है, इसका मतलब सिर्फ वायर जो है वो इस तरफ है, अंदर बीच में कुछ भी नहीं है। यहाँ पर ये जो सरफेस है इसके अंदर मेटल है, यानी कि एक प्लेट की तरह है, एक सरफेस की तरह है। हम पिछले Video में कर चुके हैं लेंज लॉ में कि जब हम नॉर्थ और साउथ को, जैसे ये नॉर्थ मैग्नेट का हो और ये साउथ मैग्नेट का हो, उसको पास लाएं और आगे पीछे अगर मैं इस तरह से करता हूं तो यहाँ पर करंट इस लूप में जनरेट होगा। डायरेक्शन क्या होगी? डायरेक्शन होगी जिस हिसाब से हमारा जो मैग्नेट है वो मूव कर रहा है। अगर ये नॉर्थ पास लेके जाएंगे तो ये नॉर्थ बनना चाहेगा, उस हिसाब से करंट आएगा इस डायरेक्शन में। जब मैं दूर लेना चाहूँगा तो साउथ बनना चाहेगा, तो इस डायरेक्शन में। तो ये जो करंट है इस लूप में इस तरह से घूमता जाएगा, कभी इधर जाएगा फिर इधर जाएगा, इस तरह से होता रहेगा। बट अगर यही चीज़ हम एक सरफेस, एक मेटेलिक प्लेट के साथ करें तो क्या होगा? अब देखिए इस केस में ये यहाँ पर खाली नहीं है, ये एक सरफेस है। अब जब हम नॉर्थ को पास लेके जाएंगे तो ये क्या करंट सिर्फ इसी कॉर्नर्स में प्रोड्यूस होगा? करंट किस लिए प्रोड्यूस होता है? इलेक्ट्रॉन्स के कारण। तो क्या इलेक्ट्रॉन्स सिर्फ कंडक्टर के यहाँ साइड पर ही होते हैं? इस प्लेट के क्या इस सरफेस पे कुछ इलेक्ट्रॉन्स नहीं होंगे? होंगे। तो उनको भी मूव करना पड़ेगा, वहां भी करंट बनेगा। तो यहाँ पर अगर मैं पिक्टोरियली दिखाना चाहूँ, सिर्फ नॉर्थ को पास लेके गया, इसने नॉर्थ बनना चाहा तो इस तरह से एक लूप में करंट हमारा चला, ये चला, राइट, इस तरह से।
What about this point? अगर हम सरफेस के पास लेके जाते हैं तो पूरा मेटेलिक प्लेट ही नॉर्थ पोल बनना चाहेगा, क्योंकि इलेक्ट्रॉन हर जगह है। तो यहाँ पर हमें लूप्स मिलनी शुरू हो जाएंगी करंट की, इस तरह से। यहाँ वाले इलेक्ट्रॉन इस तरह से घूम के अपने आप नॉर्थ ऊपर बनाने लगेंगे। यहाँ अंदर इलेक्ट्रॉन नहीं है क्या सरफेस में है, तो वो भी एक लूप जनरेट कर देंगे, उसके अंदर वाले और जनरेट कर देंगे, उसके वाले और जनरेट कर देंगे, और इस तरह से सर्कुलर लूप्स ऑफ करंट्स हमें मिलेगा। और इसी तरह के सर्कुलर मूवमेंट को हम बोलते हैं एडी। और क्योंकि करंट मूव कर रहा है तो उसको बोल दिया Eddy Current, जो करंट एडी की तरह एक सर्कुलर मोशन में मूव कर रहा हो। एडी करंट्स को यूज कैसे कर सकते हैं अपने फायदे के लिए? देखिए, जब तक ये लूप में करंट है, अगर नॉर्थ बना रहे हैं, यहाँ पर नीचे लेके जा रहे हैं तो यहाँ पर करंट फ्लो होना शुरू करेगा लूप में, और ऊपर लेके जाएंगे तो उल्टी तरफ करंट बहना शुरू हो जाएगा। अगर उसी तरह से प्लेट पर कर रहे हैं तो यहाँ पर हमें एडी करंट्स मिलने शुरू हो जाएंगे, क्योंकि प्लेट का सरफेस है, एक सिंगल वायर नहीं है, एक वेल डिफाइंड पाथ नहीं है करंट का, तो वो सर्कल में सर्कुलर मूवमेंट करेगा, जिसे हम Eddy Current बोलते हैं। और ये अगर मैग्नेट आगे पीछे करते रहें, आगे पीछे कर क्यों रहे हैं, जिससे मैग्नेटिक फ्लक्स चेंज होता रहे इस प्लेट के थ्रू, तो हमें करंट इंड्यूस होता जाएगा, एडी करंट्स मिलते जाएंगे। किसी भी वायर को अगर आपने घर पे देखा हो तो वायर जो होती है, अगर उसमें करंट जा रहा है तो कई बार आपने उसको हीट अप होते, यानी कि हीट निकलते हुए देखा होगा। हमारी डिवाइसेस होती हैं, एडेप्टर हैं, वो गर्म हो जाते हैं। वो किस लिए हो रहा है? अगर किसी भी रेजिस्टर में हमारा करंट जाए तो कुछ ना कुछ हीट ज़रूर प्रोड्यूस होती है। अब इसी कॉन्सेप्ट का फ़ायदा उठाकर हम बनाते हैं इंडक्शन कुकर। ये देखिए पिक्चर जो आपको मार्केट से मिल जाता है। इसको हमें घर के स्विचेस में लगाना होता है, ऑन कीजिए और जिस तरह से खाना बनाते हैं इस पर खाना बना सकते हैं, यानी कि हीट मिल जाती है, हीट से खाना बना सकते हैं। होता क्या है, इंडक्शन कुकर में मैग्नेटिक फील्ड हम चेंज कराते हैं, जिससे बनता है eddy current. Eddy current flow होने के कारण हीट जनरेट हो जाती है। किसमें होगी ये हीट जनरेट? जो आपका यूटेंसिल हो, जो बर्तन हो। ये हीट जो है हम इंडक्शन कुकर में यूज करते हैं किसी चीज को गर्म करने के लिए। अब क्वेश्चन ये पैदा होता है, ये मैग्नेटिक फील्ड चेंज कौन कराएगा? राइट, इस तरह से तो है नहीं कि इंडक्शन के साथ आपको एक मैग्नेट भी दिया जा रहा है जिसको आगे पीछे करते रहो मैग्नेटिक फील्ड चेंज करने के लिए, जिससे यहाँ पर करंट कभी इस दिशा में जाए फिर इस दिशा में जाए, डिपेंडिंग ऑन आप आगे पीछे कैसे कर रहे हो मैग्नेट को। ऐसा तो नहीं होता। तो वहां पर हमें, हम क्या करते हैं, जो इंडक्शन कुकर होता है उसको कनेक्ट कर देते हैं एसी वोल्टेज से।
एसी वोल्टेज का मतलब है ऑल्टरनेटिंग करंट। जो हमारे घरों में बिजली है वो ऑल्टरनेट होती रहती है, चेंज होती रहती है, करंट की दिशा जो है वो चेंज होती रहती है। तो अगर उससे हम किसी कॉइल में कनेक्शन दे दें, एक यहाँ पर कॉइल रख देते हैं और इसको हमने कनेक्शन दे दिया हमारी वायर, ये हमने वायर में कनेक्शन दे दिया। अब क्योंकि ये चेंज करता रहेगा करंट, हमारा जो करंट घर वो मिलता है उसकी पोलैरिटी जो होती है वो चेंज होती रहती है, यानी कि 220 से माइनस दो सौ बीस वोल्ट, फिर 220 वोल्ट, फिर माइनस दो सौ बीस वोल्ट। इसकी करंट, करंट जो है कभी इस दिशा में कभी इस दिशा में जाता रहेगा। इससे क्या होगा, क्या प्रोड्यूस हो जाएगा? चेंजिंग करंट से क्या प्रोड्यूस होगा? मैग्नेटिक फील्ड। और वो कौन सी, क्या मैग्नेटिक फील्ड सेम रहेगी? नहीं, क्योंकि करंट की दिशा बार बार एक सेकंड में काफ़ी बार चेंज हो रही है, तो हमें जो मैग्नेटिक फील्ड है वो चेंज होती हुई मिलती रहेगी। एक सोर्स मिल जाएगा जहां से मैग्नेटिक फील्ड जो है वो कंटिन्यूसली चेंज हो रही है, यानी कि ये उसी तरह काम कर देगा जिस तरह से हम यहाँ पर मैग्नेट आ, आ, पास ले जाके दूर ले जाकर मैग्नेटिक फ्लक्स चेंज कर रहे थे। यहाँ पर जस्ट हमारे घरों पर इंडक्शन कुकर को यहाँ पर कनेक्ट कर दिया, जिसमें कुछ नहीं, एक वायर ही होती है, एक वाइंडिंग ही होती है, और वहाँ पर करंट चेंज होता रहेगा, बहुत फास्ट चेंज होगा, जिससे हमें बहुत ही अच्छी मैग्नेटिक फील्ड मिलेगी जो चेंज होती जा रही है। कभी डायरेक्शन नॉर्थ बन जाएगी, कभी साउथ बन जाएगी, उस हिसाब से जो मैग्नेटिक फील्ड है वो चेंज होती हुई मिलनी शुरू हो जाएगी। अब हम क्या करेंगे, इसके ऊपर अपना बर्तन रख देंगे। अब ये जो है वो एक कंडक्टर है। कंडक्टर के पास अगर मैग्नेटिक फील्ड चेंज हुई, जिस तरह से ऐसे कर रहे थे हम मैग्नेट से, अब नीचे पड़ी कॉइल जो है वो मैग्नेटिक फील्ड चेंज होती हुई प्रोड्यूस कर रही है। ये बर्तन के अंदर आ जाएंगे एडी करंट्स, इसके ऊपर लूप्स बननी शुरू हो जाएंगी करंट्स की, उसको हम बोलते हैं एडी करंट्स। और इसके कारण इसके अंदर जो भी चीज़ रखी होगी हीट जनरेट होगी, और वो हीट हम यूज़ करते हैं, क्योंकि करंट जब भी जाएगा किसी भी कंडक्टर में तो वो कुछ हीट प्रोड्यूस करता है।